अस्सलाम वालेकुम, welcome to Farheen cookings for you YouTube channel. आज मैं आपके साथ dahi bade ki recipe share करूंगी जो कि बिल्कुल बाज़ार जैसे ये सॉफ्ट और बहुत ही मज़े के ये बनते हैं। तो फिर चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना हम शुरू करते हैं। तो ये मैंने एक बाउल में बेसन ले लिया है जो कि 200 ग्राम मैंने लिया है। तो इसमें हम सबसे पहले टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे और फिर ये हाफ़ टी स्पून हम इसमें ऐड करेंगे अजवाइन और फिर इसमें हम 2 पिंच बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और फिर हम इसमें ये ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर और हाफ़ टी स्पून ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। और फिर इसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे जब तक कि इसके सारे लम्स, सारी गुठलियाँ इसकी ख़त्म नहीं हो जाती। हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये जो बैटर है ये ना तो बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह का आपका बैटर होना चाहिए, ना तो ये बहुत ज़्यादा पतला है और ना ही ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। तो ये पकौड़ों के लिए हमारा बैटर रेडी हो चुका है। तो इसे अब हम साइड में रख देते हैं। और इसके बाद देखिए ये मैंने एक बाउल में दही ले लिया है जो कि ये है 500 ग्राम। तो ये बहुत ही थिक गाढ़ा दही हमने लिया है। तो इस दही में हम नमक ऐड कर देंगे हस्ब ज़रूरत अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। वैसे मैंने इसमें 1 टीस्पून नमक ऐड किया है। और फिर हम क्या करेंगे, इसे फेंट लेंगे हम अच्छी तरह से। दही को हम इतना फेंटेंगे कि इसमें कोई लम्स बाकी ना रहे। और इसे अच्छे से फेंट लेने के बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो पानी हम इसमें हाफ़ कप जितना डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए ये दही भी हमारा रेडी है, तो इसे भी हम साइड में कर देते हैं। और फिर अब हम पकोड़े फ्राई करेंगे। तो ये ऑयल हमारा गर्म है, इसमें हम एक एक करके ये पकोड़े डालते जाएंगे हाथों से। अगर आपको पकोड़े का बैटर हाथ से डालने में प्रॉब्लम होती है तो फिर आप इसे चम्मच से भी डाल सकते हैं, कोई मसले की बात नहीं है। तो पकोड़े जो है हम छोटे-छोटे ही फ्राई करेंगे क्योंकि इसे जब हम दही में डालते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा बड़े हो जाते हैं साइज़ में। तो इसलिए हम छोटे-छोटे ही पकोड़े फ्राई करेंगे। तो ये थोड़ा-थोड़ा सा ही बैटर हम इसमें डालते जाएंगे। और फिर जब ये एक साइड से फ्राई हो जाएंगे तो इसकी साइड हम चेंज कर लेंगे और दूसरी साइड से भी हम इसे गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो चलिए पकोड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेते हैं ऑयल से और बाकी के सारे पकोड़े भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो सारे पकोड़े फ्राई होने के बाद देखिए ये मैंने पानी ले लिया है एक बाउल में। तो इसमें हम बस 2 चुटकी नमक ऐड करेंगे और फिर इस पानी में हमने जो पकोड़े फ्राई किए थे वो हम डाल देंगे। तो ये जो पानी है ये गर्म पानी नहीं है, ये मैंने नॉर्मल पानी ही लिया है। पकोड़े को हम पानी में बस 2 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और फिर जब ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे तो इसे हम निकाल लेंगे पानी से। तो 2 मिनट हो चुका है, जो पकोड़े हमने पानी में डाले थे वो थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं, तो इसे हम निकाल लेते हैं। तो बस हल्के हाथों से हम इसे प्रेस करेंगे ताकि इसका सारा पानी निकल जाए और जो पकोड़े हैं वो टूटे नहीं। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसे हल्के हल्के हाथों से प्रेस करना है और इसमें जो पानी अंदर एब्जॉर्ब हो गया है वो हमें निकाल लेना है। तो ये सारे पकोड़े हमने पानी से निकाल कर एक बड़े से बाउल में डाल दिए हैं। तो अब हम ये पकौड़ों के ऊपर सारा दही डाल देंगे जो अभी हमने फेंट कर रखा था।
तो ये दही डालने के बाद इसके ऊपर हम ये ग्रीन चटनी भी थोड़ी सी डाल देंगे। तो जितना तीखा आप पसंद करते हैं उस हिसाब से आप इसमें चटनी ऐड कर सकते हैं। तो ग्रीन चटनी ऐड करने के बाद अब इसमें बारी आती है तड़के की। तो ये मैंने एक पैन में थोड़ा सा ऑयल गरम कर लिया है। तो जैसे ये ऑयल गरम हो जाएगा तो इसमें हम ये वन टीस्पून ज़ीरा ऐड कर देंगे। और जैसे ही ज़ीरा जो है वो गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इसमें हम ये दो सूखी हुई लाल मिर्च तोड़कर डाल देंगे। और इसी के साथ ही हम इसमें ये थोड़े से करी पत्ते भी ऐड कर देंगे। और बस जैसे ये थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तो इसमें हम थोड़ी सी ये लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। और फिर बस तड़का हमारा रेडी है तो गैस की फ्लेम हम ऑफ़ करेंगे और इसे हम डाल देंगे dahi bade पर। तो लीजिए बनकर तैयार है हमारे मज़ेदार dahi bade. तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आने पर मेरी वीडियो को Like share करना मत भूलिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं मेरे तो इसे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियोज़ का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ। फरहीन को दीजिए इजाज़त। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।